शरद ऋतु के आगमन होते ही जो है गेंदा हमारे दिल में एक फूल आने लगता है। तो आज का जो मेरा वीडियो है उसमें आप, मैं आपको बताऊंगी कैसे आप कटिंग से गेंदे को ग्रो कर सकते हैं और कौन सा fertilizer आप इसमें दें जिससे कि इसकी कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाए और कैसे आप इसकी केयर टिप्स करें, केयर करें जिससे कि आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाए। तो बने रहेगा आज के वीडियो में। आज मैं सारी केयर डिटेल्स आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप कटिंग लगाएं, किस तरीके से उन कटिंग्स को ग्रो करें और कैसे उनको रिपोर्ट करें और कैसे आप बड़े-बड़े गेंदे जो हैं अपने घर पर ही ग्रो कर सकते हैं। तो ये मेरा लास्ट ईयर का एक प्लांट है फ्रेंड। वैसे तो हाइब्रिड गेंदा बिल्कुल बचता नहीं है, लेकिन बहुत जतन करने के बाद जो है मैं इसको बचा पाई। इसकी मैंने पहले भी कई सारी कटिंग्स लगा ली है और अब मैं फिर से आज आपके साथ इसकी कटिंग ग्रो करूँगी। तो ये मेरा जो है येलो होता है ना, एक बसंती येलो, बसंती येलो कलर का मेरा ये गेंदा है और बहुत मुश्किल से मैंने इसको बचाया। तो मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है कि जब आपका पुराना प्लांट आपको मिल जाए और उससे आप नए प्लांट ग्रो कर लो तो कितनी खुशी होती है, ये तो आप सबको पता ही है। तो अगर आप गार्डनर हैं तो आपको इसका एहसास हो सकता है मेरे साथ। तो ये देखिए फ्रेंड, ये कुछ मेरे न्यू बिगनर्स के लिए है कि किस तरीके से कटिंग्स ग्रो करनी है। कुछ अगर पुराने लोगों को भी नहीं पता, कई बार क्या होता है कि हम लोग सोचते हैं कि सिर्फ गेंदा सीड से ही ग्रो होता है, लेकिन बहुत अच्छे से ये मेरा एक पुराना खाली कंटेनर है और मेरे को, आपको तो पता ही है फ्रेंड, गार्डनर्स के साथ क्या होता है, अक्सर यही लगा रहता है कि पॉट्स की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने मेरे पास जितने फिनाइल के कंटेनर थे सबको खाली करके रखा हुआ है और सब में मैंने किसी न किसी चीज़ की कटिंग्स लगा करके रखी हुई है। तो जब भी आप कटिंग्स को ग्रो करें उसमें थोड़ा सा जो है आप नीम खली ज़रूर मिलाएं, क्योंकि नीम खली इस समय क्या होता है, बरसात के बाद जब आप कटिंग्स ग्रो करते हैं तो उस उनमें कई बार जो है पेस्ट का अटैक हो जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से एक मुट्ठी नीम खली मिला लीजिए और उसको अच्छे से जो है मिक्स कर लीजिए मिट्टी के साथ और उसको जो है कंटेनर में फिल कर दीजिए। तो कंटेनर को फिल करने का भी मैं आज आपको तरीका बताऊंगी, कटिंग लगाने का तरीका बताऊंगी और कटिंग में वो कौन सा fertilizer आप दें जिससे कि आपकी कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगी और विद इन वन वीक जो है आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसको कंटेनर को फिल करें। कंटेनर में पहले आप एक लेयर मिट्टी की डाल दें और उसके ऊपर जो है आप एक लेयर, इस समय मैंने इसमें और कोई fertilizer नहीं दिया है फ्रेंड। इस समय मैंने इसे सिंपल गार्डन सॉइल और एक लेयर मिट्टी की लगाने के बाद मैंने एक लेयर गार्डन के सूखी हुई लीव्स के रख दी है और उसके बाद जो है मैं फिर से इसमें जो है एक लेयर, दो तीन लेयर जो है मिट्टी डाल दूँगी और सिंपली मैं इसमें कटिंग लगा दूँगी। कई लोग कहते हैं कि हमारी कटिंग नहीं चलती है, तो उन लोगों के लिए मैं स्पेशली बताना चाहूँगी कि कटिंग को या तो हल्दी के पेस्ट से या फंगीसाइड लेकर के मार्केट से या आप aloevera जेल से इसको लगा सकते हैं, पर मेरी कटिंग हंड्रेड परसेंट ऐसे ही चल जाती है, तो इसलिए मैं कोई ताम झाम नहीं करती हूँ।
लेकिन कई बार होता है कई लोगों का, तो ये देखिए इससे मैंने कई सारी कई सारे प्लांट बना लिए हैं और ये इतनी बड़ी कटिंग आपके लिए बहुत है। इसको आपको सिंपली क्या करना है, सिंपली आपको इसको मिट्टी में इंसर्ट करके टाइटली पैक कर दें, तो ये आपकी कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगी। उसके लिए भी मैं एक fertilizer आपको बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड, ये मैंने लगा ली है एक कटिंग और ऐसे ही मैं इस पर जो है इससे इसी छोटे से प्लांट से जो है मैं तीन चार चार पाँच कटिंग बना लूँगी और कुछ ही दिनों में जो है मेरी वो कटिंग ग्रो हो जाएगी और विद इन जो है फिफ्टीन डेज मुझे इस पर फ्लावरिंग भी देखने को मिल जाएगी। तो नीचे की थोड़ा सा लीव्स को रिमूव कर दीजिए और बस ताकि जो है मिट्टी में ये लीव्स जो है कोई फंगस का अटैक ना हो इन पर और ये कटिंग आपकी अच्छे से चल जाए। तो इस तरीके से देखिए मैंने लगा दी इस पर पाँच कटिंग और उस छोटे से प्लांट से मैंने पाँच कटिंग बना ली है। साथ ही में आपको क्या करना है, इसमें अभी आपको कर देनी है एक अच्छी सी वाटरिंग, ताकि जो है प्लांट सॉफ्ट में ना आए और ये जो हमारी जो कटिंग है ये झुलसे ना धूप से, गर्मी से, और ये बढ़िया से हमारी ग्रो हो जाए। अब जो है अब बारी आती है जब आपकी कटिंग लगभग जो है वन वीक की हो जाती है या पाँच से छः दिन की हो जाती है, तब इसमें बारी आती है एक अच्छे से fertilizer को देने की। तो ये fertilizer जो है ये देखिए, ये है aloevera लीफ। तो aloevera लीफ को आपको क्या करना है, इनको कट कर लेना है आपको छोटे-छोटे पीसेस में और उसके बाद जो और उसके बाद जो है आपको इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है और उसका जो आपको एक पेस्ट मिलेगा, थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए और उसके बाद जो आपको उसका पेस्ट मिलेगा वो इतना लाभदायक हमारे प्लांट के लिए होता है फ्रेंड। हमारी किसी भी तरीके की कटिंग अगर आप लगाते हैं और किसी भी तरीके की कटिंग आप चाहते हैं कि बहुत जल्दी मेरी कटिंग ग्रो हो या किसी फंगस का इस पर अटैक ना हो, तो आप इस तरीके से जो है एक aloevera का जेल बना लें और उस जेल को लेकिन आपको ध्यान रखना है, उस जेल को आपको विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स जो है इस्तेमाल कर लेना है। तो ये मेरा बन गया एक aloevera का जेल और ये जेल मेरा थोड़ा सा गाढ़ा बना है तो इसको थोड़ा सा मैं डाइल्यूट कर लूँगी पानी डाल करके। तो जब मैं इसको पानी में मिलाऊँगी और ऐसी जैसे आपका ये जेल बन गया है, इस जेल को आप डायरेक्टली अपनी कटिंग्स में दे सकते हैं और आपकी कटिंग जो है बहुत अच्छे से, ये एक तरीके का फंगीसाइड भी है फ्रेंड। और ये जो aloevera होता है इसमें जो है हमारे प्लांट को जो है हमारे प्लांट की इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है। हमारे प्लांट में जो है रूट को जल्दी निकालने के लिए बहुत पावरफुल fertilizer होता है, रूट डेवलप बहुत जल्दी करता है ये। तो आ, कई बार क्या होता है, अगर आपकी कटिंग नहीं चलती तो आप कटिंग लगाते समय भी जो है डायरेक्ट aloevera जेल ले सकते हैं। तो ये मैंने ले लिया है एक मग्गा और मग्गे में मैंने थोड़ा पानी लिया, पानी में मैंने इसको ऐड कर दिया और डायरेक्टली आप इसको ऐसे ही ऐड करके और अपने प्लांट में दे दीजिए। मैं तो कहती हूँ आप चौबीस घंटे का भी इंतज़ार ना करें इसको रखने का, आप बस तुरंत बनाएं, तुरंत अपने प्लांट में इसको दे दें, तो ये ज़्यादा लाभदायक होगा। तो इस तरीके से देखिए ये मेरी कटिंग देखिए कैसे ग्रो हो गई है और इसमें ये मेरी गुलदावरी की कटिंग है, वो मेरी marigold की कटिंग है तो और सभी में मैं थोड़ा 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 इसको दे दे रही हूँ। तो इस तरीके से जो है आप भी अपनी कटिंग में दें और पाएँ अपनी कटिंग में जो है, ये देखिए ये मेरी डेजी की कटिंग है तो मैंने सभी में इसको लगभग थोड़ा दे दिया है ताकि जल्दी से इनमें रूटिंग हो जाए। और ये जल्दी से देखिए अब मैंने कर लिए हैं प्लांट रिपोर्ट और इनकी कर लेनी है आपको। जब प्लांट को रिपोर्ट कर लें आप तो ध्यान रखना है प्लांट की, जैसे ही प्लांट थोड़ा बड़ा होने लगे तो प्लांट की आपको पिंचिंग ज़रूर करनी है। आप प्लांट की जितनी पिंचिंग करेंगे आपका प्लांट उतना ही घना और बुशी होता जाएगा, उस पर फ्लावर उतना ही बड़ा निकलेगा। तो ये देखिए ये कुछ जो है जहाँ जहाँ से मैंने ये पिंचिंग करी है तो यहाँ पर जो ये डेड लीव्स होती है इनको हटाना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये मैंने करी है यहाँ पर पिंचिंग और ये जो है ये मेरा अभी इस पर सिर्फ एक ही ब्रांच है, इस पर मेरी निकल गई है तीन ब्रांच और ये देखिए दो ब्रांचों को मैंने पिंच कर दिया है। ये मेरा अभी इस पर देखिए तीसरी ब्रांच ये है। और जो मेरा दूसरा प्लांट है इस पर अभी सिंगल ब्रांच है तो अभी जो है और इस पर देखिए इस पर बन रही एक छोटी सी कली, तो अभी आपको कली नहीं बनने देना अपने प्लांट पर, तो इसको मैंने हटा दिया।
तो बस आज के लिए इतना ही। होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो बहुत अच्छा लगे तो आगे तक भी ज़रूर शेयर करें फ्रेंड।
और बेल के आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि ताकि ऐसे आने वाले इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, हैप्पी गार्डनिंग और गेंदे को एंजॉय कीजिए दीपावली में।